14.3.4 कोशी का विभाजन लेंगिक प्रजनन वा युगमको का निर्मान Cell Division Sexual Reproduction and Formation of Gamet मनिशों के किशोरवस्ता के समय से नर्व मादा के जननंगों में युगमको का निर्मान होने लगता है युगमको का निर्मान हमें ऐसे सभी जियों में नजर आता है विभाजन न होकर एक अन्य प्रकार का विभाजन होता है जिसे मियोंसिस ग्रीक शब्द है जिसका अर्थ होता है कम होना या अर्थे सुत्री विभाजन कहा जाता है या प्रकार का विभाजन कहा इसका प्रकार करें मियोंसिस गाषम का करा है जिसे सभी और आता है या कुपमको का उन्य नुगर को क्पारी विभाजन हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो पुल स이션 को मुण हो Way कर दो कर दो की कर दो दो है मुण्न कर दो पुलjak करदंसर दो जनन कुशी का ये बन्न दो जनन कुशी काओं में मात्र कुशी काओं की तुलना में कितना अनुआशी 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 का जाने वाले गुण सुत्रों की संख्या आधी हो जाती है उधारन के लिए मनुष्य की कुशिकाओं में जहां तेज जोड़ी अर्था 46 गुण सुत्र है जनन कुशिकाओं में तेज गुण सुत्र ही होते हैं अर्था प्रत्यक जोड़ी का एक गुण सुत्र ही जनन कुशिका में होता है क्या आप जानते हैं मनिष्य के गुण स्थरों का Hmam लिंग निर्धारित करने वाला गुणुर का जोड़ा है 14.3.5 लैंगिक बनाम अलैंगिक यदि हम लेंगिक पर अलेंगिक प्रजनन की तुलना करें तो हम पाते हैं कि लेंगिक प्रजनन में अनुवांशिक पदार्थ में अलेंगिक प्रजनन की अपिक्षा अधिक फेर बदल की कारण संतेती जीवों में अधिक विवित्ता पाई जाती है इसे लेंगिक प्रजनन से बनी संतानों में पीड़ी दर पीड़ी जीवित रहने की संभावने बढ़ जाती है जीवों के विकास में विवित्ता की क्या भूमिका होती है लेंगिक प्रजनन करने वाले जीवों को विवित्ता से क्या फायदे होते होंगे लेंगी प्रजनन दोरा जीवों में अधिक विवित्ता आती है तो क्या अलेंगी प्रजनन दोरा विवित्ता नहीं आती चलिए यह जानने के लिए एक क्रिया कलाप करे क्रिया कलाप 4 यहां प्रयोग बारिश के मौसम के ठीक बात किया जाए तो अच्छा होगा आलू के ऐसे टुकडे कर लीजिए जिनमें कम से कम एक आख हो हर एक आख वाले हिस्से को मिट्टी में थोड़ी दूरी में बो दीजिए ध्यान रहे हर दो टुकडों के बीच एक बित्ते के बराबर जगह हो साथ ही यह टुकडे मिट्टी के जादा अंदर धसे हुए न हो एक दिन छोड़ कर एक दिन पानी देते रहिए कितने दिन बाद पौधे नजर आए एक आलू से कितने पौधे बन गए क्या सभी टुकडों से पौधे बने क्या सभी पौधे एक जैसे थे आलू के पौधों में विवित्ता कैसे उत्पन हुई होगी क्या इस प्रकार का प्रजनन लेंगिक है या अलेंगिक हमने इस प्रयोग में देखा है कि अलेंगिक प्रजनन द्वारा भी विवित्ता होती है विवित्ताओं के वज़े से सामानेता किसी प्रजाती की निरंतरता बनी रहती है